Hi everyone, very warm welcome to all of you to Unacademy SSE Plus So, आज हम बात करने वाले हैं First in World in Static GK Booster Series यह daily series है और morning में इसकी वीडियो आपको मिल जाती है आप बाकी जो वीडियो जो ही है वो भी देख सकते हैं और अगर यह आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज दू लाइक दिस वीडियो तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं First in World category में भी काफी सारे questions पूछे जाते हैं तो आपको मैं कुछ categories करवाने वाली हूँ जो miscellaneous है तो सबसे पहले यहाँ पर question आता है कि the first person to reach Mount Everest तो वो कौन थी? आपकी थी शिर्पा तेंजी नौरगे and Edmund Hillary तो यहाँ पर आपसे यह पूछ लिया जाता है काफी बार यह important question आता है बट यह first in world category में है ठीक है? पूरे world में सबसे पहले कौन था? उसके बाद यहाँ पर पहले person to reach North Pole in world वो है Robert Perry यहाँ पर उनकी snap भी रखी गई है तो यहाँ पर यह question direct आता है Please remember that next हमारे पर आता है the first person to reach South Pole अब North Pole पर कौन है? Robert Perry है और South Pole पर कौन है? Amundance तो यहाँ पर यह हो गया and the first region of the world religion जो है सबसे पहला कौन से है वो है Hinduism इसको सनाता धरमा भी बोला जाता है आपको दोनों options जो है वो देखने को मिलते हैं कई बार examiner जो है आपको Hinduism बोल देता है कई बार सनाता धरमा भी option में आपको देखने को मिलेगा next हमारे पास आता है ऐसी कौन सी country थी जिसने सबसे पहले जो है book को publish किया और पहली country थी जिन्होंने पेपर करंसी भी इशू की थी वो भी आपकी चाइना थी तो पेपर बुक आंट आपकी पेपर करंसी सबसे पहले किसने पब्लिश की है चाइना ने किया और वन मोर तिंग इंडिया में प्रिंटिंग प्रेस कौन लेकर आए थे वो लेकर आए थ अगला देखते हैं the first country to commence competitive exam yes competitive exam जो है जो आप आप आज दे रहे हो जिसकी वेज़े से आप परशान रहते हो राइट वो सबसे पहले किस ने लिये थे वो चाइना ने लिये थे गाईस और सबसे पहले प्रेजेंट आप दे यूस से कौन थे जॉच वाशिंग्टन थे नेक important वो है आपके त्रिगवेली जो कि नौर्वे से बिलॉंग करते थे यह काफी important है जब भी आपको जो है world organizations के बारे में पूछा जाता है तो यह question आपके लिए paper में आपका आता है next हमारे पास आता है जो first country थी जिसने पहली बार football world cup जीता वो आपका उर गे थी और पहली country ज याद रखनी है कि सबसे longest constitution in the world कौन सा है वो आपको याद रखना है हमारा इंडिया है ठीक है अगला देखते हैं the first governor general of Pakistan मोहमद अली जिन्ना थे तो आप से पूछ लिया जाता है कि पहले governor general Pakistan के कौन थे तो वह है मोहमद अली जिन्ना मुसलिम लीग को यह represent करते थे और the first European to attack India yes very very important question history का कि पहला एसा European कौन था जिसने attack किया था वो था Alexander the Great बहुत बच्चे के गलती करते हैं Portuguese को टिक लगा जाता है no Alexander से पहले आये थे और सबसे पहले European जो थे जो आपके China reach के थे उनका नाम था Marco Polo और जो first person थे जिन्नोंने aeroplane जो है आपका fly किया था वो थे right brothers ओके चलिए नेक्स बढ़ते हैं the first person to sail around the world वो है Megalyn और the first country to send a man to the moon ये तो आपको पता ही है वो है आपका USA से next हमारे पास आती है सबसे पहली ऐसी country जिसने launch की artificial satellite into space वो कौन सी थी रश्या और सबसे पहली country जिसने modern Olympics को जो है host करवाया था वो आपकी थी Greece तो ये भी आपका काफी important question है और Olympics में कोशन आपका देखो एक स्टार्टिक जीके के रूप में आ सकता है कि जब Olympics होने वाली ह आपकी आनियों तो first country जिसने host की थी आपकी modern Olympics वो कौन सी थी Greece थी ओके चलो पहली country on which the atom bomb war जो है dropped हुआ था यह आपको पता है हरिश्रमा जपान में हुआ था very very important और सबसे पहले person जो आपके land हुए थे moon में वो कौन थे Neil Armstrong फिर उनको second number पे कौन थे Edwin ओके next हमारे पास आता पहली prime minister of England कौन बनी थी Margaret बनी थी और पहली woman PM of a country वो कौन बनी थी आपकी श्रिलंका की आपको याद अखना है वो है बंद्रनिका ओके जी first Muslim PM of a country जो है वो आपके बनेजर भुत्तों बनी थी Pakistan की और पहली woman to climb by Mount Everest पहली woman जो आपने पिछली बार देखा था वो मेंस नहीं के दोनों और यहाँ पर right answer आता है वो जपान की एक woman थी जिनका नाम था जुनको तबई ओके यहाँ पर उनकी पेख है आप देख सकते हो नेक्स हमारे पास आता है पहली customer of the world जो है वो थी आपकी Valentina रश्या से बिलॉंग करती है और सबसे पहली woman जो की UN की General Assembly थी वो हमारे यहां से थी वो थी विजय लक्षमी पंडित ठीके जी ज्वालना लेरु जी की sister थी है और the first man to fly into space वो कौन थी यूरी जो की आपके रश्या से बिलॉंग करते थे देन हमारे पास first batsman जिन्होंने तीन test century में तीन successive test debit खेले वो है असारुदीन ओके नेक्स हमारे पास आता है the first man to have climbed Mount Everest twice, दो बार इन्होंने twice किया यह है नवंग और the first US president to resign presidency वो है Richard Nixon, again very important question, पहली country जिन्होंने होस्ट की नाम summit यह Belgrade ने की और Asian city to host Olympics यह किस ने किया टोक्यो जपान, तो जो Asian कौन सी city थी पहली जिन्होंने Olympics की और सबसे बहले आपको मैंने अभी अभी बटाया कि modern Olympics क सबसे पहली होई थी वो आपकी होई थी Greece, तो यह ऐसे questions बहुत बार आते हैं गाइस, athlete disqualified at the Olympics for drug use पहले कौन से थे, वो हैंस थे, मेक्सिको Olympics से जिन्में इनको जो है निकाल दिया गया था, क्योंकि इन्होंने drugs ली थी, और पहले ऐसे blind person जिन्होंने Mount Everest को concurr किया था, वो थे Eric, जो की USA से बिलॉंग करते थे, 2001 में इन्होंने Mount Everest के चड़ाई जो है, वो चड़ी थी, ओके, आप सबसे पहली country जिन्होंने education को compulsory किया था, वो था प्रश्या, और सबसे पहली country जिन्होंने radio telescope satellite जो है, space में भेजी थी, वो थी आपकी जपान, first draw the map of the earth, सबसे पहले किसने map को draw किया था, आपके earth के वो थे, आपके annex minder, तो ये again very very important है, the first man to compile, encyclopedia, encyclopedia वो कौन थे, आपके, s forces, okay, so next हमारे पास आता है, man to win noble prize in literature, पहले पूरे world में कौन थे, वो थे, रेने, और slit, उसके बाद, man to win noble prize in for peace, वो कौन थे, दुनत और फ्रेडरिक, man to win noble prize in physics, chemistry and medicines, यहाँ पर आप देख सकते हो, J.H. Winton, A.E. Wann, ठीके जी and John, ये तीन परसंदे जिनोंने physics में आपके Winton ने जीता है, chemistry में आपके, Wann ने जीता है, medicine का आपके, John ने जीता है, man to sail around the world alone, वो है, Joshua Skolokum, अब ये आपको याद अखने पड़ेंगे, कुछ नहीं है, इनका थोड़ा बहुत अगर आपको पता होगा, तो भी आप exam में जाकर options देखते होगे, आप easily answer दे पाओगे, सबसे पहले वैसे person कौन थे, जिन्होंने space में walk किया था, वो थे LXC 1965 में, और सबसे पहला man थे, जिन्होंने English channel across किया था, वो थे Matthew Webb in 1875, सबसे पहली movie कौन सी बनी थी, वो बनी थी jazz singer 1927, और सबसे पहला space vehicle on the land, जो मून में था, वो था lunar exploration module, जिसको L.E.M.B. बोला जाता है, University of the world, सबसे पहली university कौन से बनी थी, तकसिला university बनी थी, और सबसे पहले space tourist कौन थे, डेनिस टीटो थे, जो की USA से बिलॉंग करते थे, तो यहाँ पर आज हमने काफी सारे first in world किये, miscellaneous category में, जो generally आप नहीं पढ़का जाते हो, जैसे कि आपके Olympics वाले काफी important थे, ठीक है, आपके spacecraft वाले काफी important थे, evenly आपको यह भी पता चला कि सबसे पहली country जिनोंने constitution प्रिपेर किया, वो USA थी, तभी हमने fundamental rights वहाँ से लेते हैं, तो इस तरीके से first in world category का यह part number first है, आगे भी मैं parts लाती रहूंगी, जिसमें बहुत चारे first in world जो हो मैं complete करूंगी, so I hope you like the video, ब देखोगे slides को pause करते करते देखो एक बार, ताकि आपको यहीं पर याद हो जाए, तो अगर वीडियो अच्छी लगती है, लाइक ज़रू कर देना, चानल को सबस्क्राइब कर देना, थैंक्यू वेरी मर्च, हावागृ